नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नेक्सस कंपनी के एक Kva के MPPT solar inverter या यूँ कहें कि Solar Pcu के बारे में। MPPT Solar PCU के बारे में मैंने पहले काफ़ी वीडियोस बनाई हैं जिसमें आपको MPPT जो टेक्नोलॉजी है उसके बारे में काफ़ी डिटेल में बताया है। और आपको पता ही है जो MPPT technology वाले Solar Pcu या सोलर चार्ज कंट्रोलर होते हैं उसमें जो सोलर पैनल से आने वाली जो पावर है वो 30% तक बूस्ट हो सकती है। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपने उस Solar Pcu के ऊपर कौन से सोलर पैनल का उपयोग किया है। MPPT solar charge controller या Solar Pcu तभी सोलर पैनल से आने वाली सप्लाई को अप टू 30% बूस्ट कर सकता है जब सोलर पैनल से हाई वोल्टेज आ रही हो। हाई वोल्टेज का मतलब ये है कि अगर आपने एक बैटरी का सिस्टम लगाया है, यानी कि 12 वोल्ट का आपका सिस्टम है और उसे चार्ज करने के लिए बैटरी को लगभग 14 से 15 वोल्ट की ही आवश्यकता होती है, तो सोलर पैनल से जब 14 वोल्ट से जितनी भी ज़्यादा पावर सप्लाई आएगी उस एक्स्ट्रा सप्लाई को MPPT जो सोलर चार्ज कंट्रोलर है वो करंट में कन्वर्ट कर देता है और आपकी जिससे कि आपकी जो बैटरी है वो ज़्यादा अच्छे से और जल्दी चार्ज हो जाती है। तो इसीलिए MPPT जो Solar Pcu होते हैं या सोलर चार्ज कंट्रोलर होते हैं उसके ऊपर बेहतर सेल वाले सोलर पैनल लगाने के लिए मैं रिकमेंड करता हूं, क्योंकि जो बेहतर सेल वाले सोलर पैनल होते हैं उनकी VOC लगभग 45 वोल्ट होती है। तो सोलर पैनल से आपको काफ़ी हाई वोल्टेज मिलती है, जिससे कि MPPT जो सोलर चार्ज कंट्रोलर या PCU है वो उसे करंट में कन्वर्ट करता है और आपकी बैटरी को ज़्यादा जल्दी से चार्ज कर देता है। तो जो नेक्सस कंपनी का जो Solar Pcu है ये भी MPPT टाइप का ही है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके इंटरफेस की। तो यहाँ पे सामने की तरफ आपको एक ऑन ऑफ का स्विच दिया जाता है, साथ में ही नीचे आपको LED इंडिकेशन दी जाती है जो कि नॉर्मली सभी इन्वर्टर में आपको देखने को मिलती है। और यहाँ पे साथ में आपको डिस्प्ले भी दी जाती है जहाँ पर आपको बैटरी वोल्टेज, सोलर पैनल से आने वाली वोल्टेज, जितने भी पैरामीटर है वो सभी इसकी डिस्प्ले पर ही दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं इसके बैक पैनल की। तो बैक पैनल में आपको यहाँ पर दो फैन देखने को मिलते हैं जो कि इसे ठंडा रखने का काम करते हैं। और सबसे ऊपर आपको दो बटन दिए जाते हैं। सबसे पहला जो होता है वो मोड सिलेक्शन का होता है, जिससे कि आप इन्वर्टर मोड और यूपीएस मोड को इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। यहाँ पे जो दूसरा बटन है वो हाइब्रिड और स्मार्ट मोड को सिलेक्ट करने के लिए होता है। इन दोनों मोड के बारे में मैंने बहुत सारी वीडियो के अंदर आपको बताया है, तो अपनी ज़रूरत के अनुसार आप इसमें कोई भी मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे की तरफ आपको यहाँ पे आउटपुट के लिए एक सॉकेट दी जाती है, उसके नीचे बैटरी के टर्मिनल दिए जाते हैं और साथ में ही AC फ्यूज़ दिया जाता है। ये छोटा मॉडल है, एक Kva का मॉडल है, इसीलिए इसके अंदर आपको AC फ्यूज़ दिए गए हैं। अदरवाइज जो बड़े मॉडल होते हैं उसके अंदर जो एमसीबी होती है वो देखने को मिलती है। तो यहाँ पे साथ में फिर आपको यहाँ पे मेंस की वायर दिखती है और उसके ऊपर सोलर पैनल लगाने के टर्मिनल ब्लॉक दिए जाते हैं। तो ये कुछ इसका इंटरफेस है। अब बात करते हैं इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो जैसा कि एक केवी का मॉडल है तो आप इसके ऊपर 800 वोल्ट तक का जो लोड है वो आराम से चला सकते हैं। 800 वोल्ट के लोड के अंदर बात करें तो आपका रेफ्रिजरेटर आ जाता है, कूलर आ जाता है, आपके घर के पंखे आ जाते हैं, जो बल्ब है वो आ जाता है और जो छोटा जूसर, मिक्सर और ग्राइंडर होता है वो आ जाता है। आपको ये देखना होगा कि आपके घर में कौन-कौन से अप्लायंस आप एक टाइम के ऊपर चलाना चाहते हैं। अगर आपके घर में जितने भी अप्लायंस चल रहे हैं वो 800 वोल्ट से कम लोड ले रहे हैं तो बिल्कुल आप इस इन्वर्टर का उपयोग कर सकते हैं। इसके ऊपर आप मैक्सिमम 800 वोल्ट तक का ही लोड चला सकते हैं। और इसके ऊपर आप जो हाफ एचपी का ठुलू पंप होता है, हमारे घर में नॉर्मली यूज होता है, वो भी इसके ऊपर आराम से चला सकते हैं। और सोलर पैनल कैपेसिटी की बात करें तो इसके ऊपर आप एक किलो वोल्ट तक के सोलर पैनल लगा सकते हैं। और ये सिंगल बैटरी और डबल बैटरी दो अलग-अलग मॉडल में आपको देखने को मिलता है। और जो सिंगल बैटरी वाला मॉडल है उसकी Open Circuit Voltage Range है 18 वोल्ट से लेकर 45 वोल्ट, यानी कि कम से कम आपको उसके ऊपर 36 सेल वाला जो पैनल है वो लगाना होगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप एक उसके ऊपर बेहतर सेल वाला पैनल लगा सकते हैं। और जितने भी पैनल आप लगाएंगे वो सभी के सभी आपको पैरेलली कनेक्ट करने होंगे। और मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी कि आप इसके ऊपर बेहतर सेल वाले ही सोलर पैनल का उपयोग करें। और इनका जो 24 वोल्ट वाला मॉडल है उसकी Open Circuit Voltage Range है वो 36 वोल्ट से लेकर 90 वोल्ट है। तो उसके ऊपर आपको उसके ऊपर आपको 60 सेल वाले पैनल या बेहतर सेल वाले पैनल का ही उपयोग करना है। और उसके ऊपर आप बेहतर सेल वाले जो पैनल है वो दो सीरीज में कनेक्ट कर सकते हैं, तो उसका आपको काफ़ी बेनिफिट मिल जाता है। और इसके ऊपर एक किलो वोल्ट के पैनल लगा सकते हैं, तो आप इसके ऊपर यहाँ पर 330 वोल्ट के तीन पैनल को पैरेलली कनेक्ट कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको डीएसपी बेस्ड कंट्रोलर मिलता है, जिससे कि इसकी काम करने की जो एफिशिएंसी है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। और डीएसपी बेस्ड कंट्रोलर वाले जितने भी सोलर इन्वर्टर होते हैं उसमें आपको हाई एफिशिएंसी देखने को मिलती है। इसके अलावा ये प्योर साइन वेव वाला सोलर इन्वर्टर है जिसके ऊपर आपको दो साल की वारंटी मिलती है। इसके अलावा अगर आप इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल से जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दिया जाएगा, जहां से आप इस इन्वर्टर के बारे में ज़्यादा जानकारी पा सकते हैं। बैटरी की कट ऑफ वोल्टेज रेंज के बारे में, हाई कट ऑफ के बारे में सभी जो जानकारी है वो आप हमारी वेबसाइट के ऊपर जाकर पा सकते हैं। तो अब बात करें प्राइस की, तो ये आपको मार्केट के अंदर ग्यारह हज़ार रुपये के लगभग मिलता है। और अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो ऑनलाइन इनकी वेबसाइट से जाकर भी ख़रीद सकते हैं। और अगर आपके नियर बाय में इनका जो डिस्ट्रीब्यूटर है अगर वो है तो वहाँ से भी आप खरीद सकते हैं। MPPT के अंदर इस प्राइस रेंज के अंदर काफ़ी बढ़िया सोलर इन्वर्टर है। अगर इसके बारे में अभी भी आपका कोई सवाल रह जाता है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।